नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? अच्छा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों अगर आपके पास भी mobile में 1GB का, 1.5GB का, 2GB का मोबाइल डेटा अगर आप रिचार्ज करवाते हो दोस्तों यहाँ पे आपका डेटा काफ़ी जल्दी कंज्यूम हो जाता है। यहाँ पे सारे एप्लीकेशन हम ये चलाते हैं, YouTube, WhatsApp, Facebook, Instagram application, Google Play Store, सारे एप्लीकेशन चलाते हैं। तो सारे एप्लीकेशन में दोस्तों यहाँ पे आपको 10 ऐसे तरीके बताने वाला हूँ, 10 settings बताने वाला हूँ। ये 10 settings आपको अपने सभी एप्लीकेशन में कर देनी है। ये 10 settings अगर आप अपने एप्लीकेशन में कर देंगे तो ये 10 settings करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका मोबाइल डेटा बिल्कुल जल्दी कंज्यूम नहीं होगा और काफ़ी जल्दी जो है काफ़ी काफ़ी जल्दी कंज्यूम नहीं होगा और काफ़ी लॉन्ग जो है आपका डेटा चलेगा, काफ़ी लंबा डेटा आपका चलेगा। और यहाँ पे आपको गारंटी के साथ बताने वाला हूँ दोस्तों, यहाँ पे अगर मान लीजिए अगर आप दिन भर चलाते रहते हैं, दिन भर अगर आप अपना मोबाइल डेटा का यूज़ करते रहते हैं तो ये 10 सेटिंग अगर आप अपने फ़ोन में कर लोगे तो यहाँ पे काफ़ी हद तक आपका डेटा यहाँ पे सेव हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी से वीडियो इन्फॉर्मेशन को स्टार्ट करता हूँ। आपको बता दूँ कि कौन से ऐसी 10 settings है जिनको आपको अपने फ़ोन में करना है जिससे आप अपने मोबाइल का डेटा काफ़ी हद तक save कर सकते हैं।
देखिए दोस्तों सबसे पहले settings है, देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको google photos से रिलेटेड तो यहाँ पे google photos के जितने भी एप्लीकेशन है, देखिए दोस्तों यहाँ गूगल के जितने भी एप्लीकेशन है, जैसे google photos है, google drive है, youtube है, गूगल मीट है यहाँ पे, और यहाँ पे मैप है, गूगल मैप है। तो ये सारी settings यहाँ पे सारे ऑप्शन यहाँ पे आप सभी फ़ोन में आपको देखने को मिलते हैं। Jio, Oppo, Vivo, Samsung, Gionee, one plus, सभी में आपको सभी फ़ोन में ये गूगल के यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलते हैं, एप्लीकेशन देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको google photos वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, google photos पे आना है और यहाँ पे आपको अपने ऊपर प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करना है। और देखिए दोस्तों यहाँ पे नीचे आना है और देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाता है फोटो settings का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। ऊपर ऊपर देखिए दोस्तों यहाँ पे बैकअप वाला ऑप्शन दिखाई देगा, तो उस पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पे आपका बैकअप यहाँ पे ऑफ कर देना है। अगर आप देखिए मान लीजिए अगर आप डेली बैकअप नहीं लेना चाहते हैं, आप जितनी भी फोटोज़ का वीडियोज़ का डेली बैकअप नहीं लेना चाहते तो इसको आप ऑफ कर दीजिए। अगर देखिए दोस्तों मान लीजिए अगर आपको बैकअप यहाँ पे लेना है तो देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए अगर आपको बैकअप लेना है तो नीचे आपको आना है, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाता है मोबाइल डेटा यूजेस का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। और देखिए दोस्तों यहाँ पे अगर आपका मोबाइल डेटा यूजेस यहाँ पे अगर अनलिमिटेड होता है तो ये इसको आप जो है थर्टी एम बी पे सेट कर दीजिए या दस एम बी कर दीजिए या पाँच एम बी कर दीजिए या नो डेटा सेट कर दीजिए, ताकि आपका मोबाइल डेटा यहाँ पे यहाँ पे नहीं कंज्यूम होगा। जैसे मान लीजिए दोस्तों अगर आप google photos में अगर आपका जो बैकअप लेना चाहते हैं तो केवल वाईफाई के थ्रू करना चाहते हैं तो आप इसको नो डेटा पे सेट कर दीजिए। ये तो है आपकी सबसे पहली सेटिंग जिससे आपका मोबाइल डेटा सेव हो जाएगा अगर आप google photos application का यूज़ करते हैं तो। ठीक है दोस्तों, ये है पहली सेटिंग। दूसरी सेटिंग क्या है, देखिए दोस्तों google drive की सेटिंग है। सबसे पहले क्या करना है, आपको google drive application open करना है। यहाँ पे आपको google drive क्या करना है, google drive application open करेंगे तो यहाँ पे आपको google drive में ऊपर आपकी थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा settings का, तो settings वाले ऑप्शन में आना है। और देखिए दोस्तों नीचे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखा देता है डेटा यूजेज का, ये बोलेगा transfer files over over only over WiFi, ये बोलेगा uploading and updating of files will pause when WiFi connection isn't available. यानी कि देखिए दोस्तों अगर आप google drive पे अगर आप कुछ भी डेटा डेटा सेंड करते हो, कुछ भी डेटा वगैरह सेंड करते हो, डॉक्यूमेंट सेंड करते हो, रिसीव करते हो, तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस ऑप्शन को एनेबल कर देना है। इसको जब आप एनेबल करोगे तो ये बोलेगा transfer files over only over WiFi, यानी कि मान लीजिए अगर दोस्तों अगर मान लीजिए अगर आपको कोई डेटा google drive के थ्रू कोई डेटा आपको सेंड करना होता है, रिसीव करना होता है, तो यहाँ पे आपको ये जो डेटा आपको सेंड या रिसीव होगा वो केवल वाईफाई के थ्रू होगा।
तो इसलिए आपको इस वाले ऑप्शन को अनेबल कर देना। अगर आपका ऑलरेडी अनेबल है तो आपको कुछ नहीं करना, बस इसको ऑलरेडी यहाँ पे अनेबल है तो उसको आपको कुछ नहीं करना, अनेबल यहाँ पे अनेबल करके रखना है, जिससे आपको मोबाइल डेटा कंज्यूम नहीं होगा, केवल वाईफाई डेटा कंज्यूम होगा जब भी आप वाईफाई से कनेक्ट करेंगे तो। अब देखिए दोस्तों थर्ड सेटिंग क्या है, थर्ड सेटिंग है आपके यूट्यूब से रिलेटेड। तो देखिए दोस्तों यूट्यूब तो सभी चलाते हैं, आप दिन भर काफ़ी ज़्यादा यूट्यूब चलाते होंगे। तो यूट्यूब चलाते हैं तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे आपको सबसे पहले यूट्यूब चलाते हैं तो सबसे पहले आपको अपनी प्रोफाइल आइकन पे आना है। प्रोफाइल आइकन पे आने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे ऊपर ही ऊपर यहाँ पे आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन में आना है। और देखिए दोस्तों सेटिंग वाले ऑप्शन में जब आप आएंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे। ये बोलेगा जनरल सेटिंग का, अकाउंट का, डेटा सेविंग्स का, ऑटो प्ले का, वीडियो प्रेफरेंस का, डाउनलोड्स का, ऐसे सारे ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देंगे। तो यहाँ पे आपको क्या ऑप्शन दिखाई देगा, किस किस पे क्लिक करना है, वीडियो क्वालिटी प्रेफरेंस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब देखिए दोस्तों वीडियो क्वालिटी प्रेफरेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ऊपर ही ऊपर यहाँ पे आपकी मोबाइल डेटा वाली मोबाइल नेटवर्क की सेटिंग्स आ जाती है और नीचे आपकी वाईफाई वाली सेटिंग्स आ जाती है। तो ऊपर आपको जब आपकी जो है, देखिए दोस्तों यहाँ पे ऊपर जो जब आप मोबाइल डेटा अगर आप यूज़ कर रहे हो और आपका एक जी बी डेटा है या डेढ़ जी बी डेटा है या दो जी बी डेटा है, यानी कि कम डेटा है, अगर आपके पास कुछ लिमिटेड डेटा है तो उसको उसके लिए आप जो है इसको डेटा सेवर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। डेटा सेवर वाले ऑप्शन में जब आप क्लिक करेंगे तो देखिए दोस्तों ये क्या करेगा कि लोअर लोअर पिक्चर क्वालिटी आपको दिखाएगा, आपकी जो वीडियो की जो क्वालिटी है वो डिक्रीज हो जाएगी, लेकिन दोस्तों आपका डेटा काफ़ी हद तक सेव हो जाएगा। तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। अगर आप जो है अगर आप काफ़ी ज़्यादा अगर आपको लोअर क्वालिटी यहाँ पे शो हो रही है और यहाँ पे आप लोअर क्वालिटी से खुश नहीं है तो आप इसको ऑटो वाले पे सेलेक्ट कर दीजिए। तो इस पर आप ऑटो वाले पे सेट कर दीजिए, लेकिन कभी भी आप इसको हायर पिक्चर क्वालिटी मत कीजिएगा अगर आपका डेटा यहाँ पे एक जी बी, डेढ़ जी बी, दो जी बी अगर आपको लिमिटेड डेटा यहाँ पे मिलता है। तो देखिए दोस्तों मैंने इसको लोअर क्वालिटी पे यहाँ पे सेट कर दिया, आप अपनी इस प्रेफरेंस के हिसाब से सेट कर सकते हैं। और नीचे जो वाईफाई वाला ऑप्शन है उसको आप ऑटो वाले पे सेट कर दीजिए। अगर आप ये अगर आप इसको वाईफाई वाले ऑप्शन में अगर आप यहाँ पे वाईफाई वाले ऑप्शन में आप इसको हाईएस्ट पिक्चर क्वालिटी कर सकते हो, क्योंकि अगर आपका वाईफाई अनलिमिटेड है तो इसको आप हाईएस्ट पिक्चर क्वालिटी कर सकते हो या ऑटो वाले पे सेट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, इसके बाद बैक आना है आपको। चौथी सेटिंग्स क्या है, चौथी सेटिंग भी आपकी यूट्यूब से रिलेटेड है। इसके बाद आपको क्या है, यूट्यूब पे आपको यहाँ सेटिंग्स वाले ऑप्शन में आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा डेटा सेविंग्स का। तो ये डेटा सेविंग्स वाले ऑप्शन पे आपको आना है और ऊपर ही ऊपर यहाँ पे इसको आपको डेटा सेविंग्स ऑन कर देना है। ये क्या करेगा, यहाँ पे जो है आपका वीडियो क्वालिटी रिड्यूस करेगा, डाउनलोड क्वालिटी रिड्यूस कर देगा, स्मार्ट डाउनलोड अनेबल कर देगा। इसके बाद ये कुछ यहाँ पे सारे ऑप्शन है, ये आप पढ़ सकते हैं, ये सारे ऑप्शन आपको ऑन कर देना है। इसके बाद देखिए दोस्तों नीचे आपको आना है और यहाँ पे सेलेक्ट क्वालिटी, अगर आप इसको सभी वीडियो की क्वालिटी यहाँ पे प्ले करने से पहले अगर आप इसको करना चाहते हैं तो प्ले करने से पहले आपकी सभी वीडियो में आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो ये आपको पूछेगा कि कौन सी क्वालिटी में आप वीडियो देखना चाहते हैं, तो ये काफ़ी अच्छे आपका डेटा सेवर कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको मोबाइल डेटा रिमाइंडर का भी मिल जाता है ऑप्शन। जैसे मान लीजिए अगर आप दो सौ एम बी पे इसको सेट कर दोगे तो ये आपको यूट्यूब बोल देगा कि आपने दो सौ एम बी तक जो है आपने मोबाइल इसका जो आपको एक रिमाइंडर दे देगा कि आपने अपना दो दो सौ एम बी का डेटा यहाँ पे यूज़ कर लिया यूट्यूब देखते देखते, आप और देखना चाहते हैं कि नहीं देखना चाहते, तो ये आपके प्रेफरेंस के ऊपर यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे आपको बता देगा।
ठीक है दोस्तों, तो ये सारे ऑप्शन आप अनेबल कर दीजिए। तो ये है चौथी सेटिंग्स आपकी। अब देखिए दोस्तों पांचवी सेटिंग्स के लिए क्या करना है, आपको गूगल प्ले स्टोर ओपन करना है। गूगल प्ले स्टोर ओपन करने के बाद ऊपर अपनी प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको एक सेटिंग्स वाले ऑप्शन दिखा देगा। सेटिंग वाले ऑप्शन पे आना और यहाँ पे आपको एक नेटवर्क सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे दिखाई देगा, नेटवर्क प्रेफरेंस वाले ऑप्शन पे आपको आना है। और देखिए दोस्तों ये आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे, ये बोलेगा एप्लीकेशन डाउनलोड प्रेफरेंस। तो देखिए दोस्तों अगर आपके घर में वाईफाई है तो यहाँ पे आप ओवर वाईफाई कर दीजिए आपका, ताकि आपका मोबाइल डाटा यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सेव हो जाए। इसके बाद ऑटो अपडेट एप्लीकेशन में देखिए दोस्तों यहाँ पे ऑटो अपडेट एप्लीकेशन में आप ओवर एनी नेटवर्क बिल्कुल मत कीजिएगा, इससे आपका डेटा चार्ज लगेगा और यहाँ पे आपका डेटा काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम होगा। तो अगर आपके घर में वाईफाई है तो आप इसको ओवर वाईफाई ओनली कर दीजिए, या फिर आप इसको डोंट ऑटो अपडेट एप्लीकेशन कर दीजिए, जिससे आपका जो है डेटा यहाँ पे सेव नहीं होगा। लेकिन दोस्तों देखिए दोस्तों यहाँ पे डोंट अपडेट ऑटो एप्लीकेशन बिल्कुल सिक्योर नहीं है, आपको बता देता हूँ, क्योंकि जो भी आपके जितने भी एप्लीकेशन आप यूज़ करते हैं फोटो फोटो से एप्लीकेशन या बैंकिंग से रिलेटेड एप्लीकेशन, तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन अपडेट करने जरूरी है। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंडेड करूँगा यहाँ पे आप अपना मोबाइल डेटा यूज़ मत कीजिए। आपके आसपास में आपका कोई फ्रेंड का, रिलेटिव्स का कोई भी वाईफाई है तो वाईफाई के थ्रू आप इसको कर दीजिए और वाईफाई के थ्रू आप अपने सारे डेटा एप्लीकेशन अपडेट कर दीजिए। लेकिन इसको आप कभी भी आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन में चेक नहीं करना, अगर आपका लिमिटेड डेटा है तो इसको ओवर वाईफाई कर दीजिए आप इसको। और ऑटो प्ले वीडियोस को भी आप जो है auto play videos over WiFi only कर दीजिए, ताकि आपका जो है ऑटो प्ले कभी भी कोई भी वीडियोस, कोई भी गेम आप देखते हैं, गेम या कोई एप्लीकेशन देखते हैं, उसमें वीडियोज आते हैं तो ऑटो प्ले होने स्टार्ट हो जाता है, जिससे आपका काफ़ी ज़्यादा जो है डेटा ये कंज्यूम करेगा। तो इसको आप auto play videos over WiFi कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, ये जो है ये आपको ये सेटिंग कर देनी है आपने गूगल प्ले स्टोर में। तो दोस्तों ये है पांचवी सेटिंग्स। और देखिए दोस्तों छठी सेटिंग्स है, छठी सेटिंग्स के लिए क्या करना है आपको, यहाँ पे आपको व्हाट्सएप एप्लीकेशन ओपन करना है। व्हाट्सएप एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको व्हाट्सएप एप्लीकेशन में ऊपर आपके थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और आपकी सेटिंग्स वाले ऑप्शन में यहाँ पे आ जाना है। और दोस्तों सेटिंग वाले ऑप्शन में जब आप आएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज एंड डेटा का। स्टोरेज एंड डेटा वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आना है और यहाँ पे आपको use less data for calls में आपको इस वाले ऑप्शन पे ऑन कर देना है। इसके बाद देखिए दोस्तों नीचे आना है, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखा देगा when using mobile data. तो when using mobile data यानी कि कोई भी आपका व्हाट्सएप पे कोई भी फोटो सेंड करता है, वीडियो सेंड करता है, डॉक्यूमेंट सेंड करता है, ऑडियो वीडियो कुछ भी सेंड करता है, कोई किसी भी टाइप का डॉक्यूमेंट यहाँ पे सेंड करता है तो ऑटोमेटिकली वो डाउनलोड होने स्टार्ट हो जाता है। तो इसको आप अनचेक कर दीजिए, किसी भी ऑप्शन को चेक मत कीजिए, ताकि आपको जो है यहाँ पे जैसे मान लीजिए अगर किसी, किसी ने अगर आपको दस फोटो सेंड की है और आपके कोई भी यूज़ में फोटो नहीं, एक दो फोटो ही यूज़ में, तो आप जो उसी को पर्टिकुलर उस फोटोज़ को डाउनलोड कर सकते हो। तो इसको आप किसी भी ऑप्शन को चेक मत कीजिए, सभी को अनचेक कर दीजिए यहाँ से। इसके बाद when connected to wifi भी अगर आपको, अगर आपका वाईफाई में अनलिमिटेड डेटा है तो आप इसको सभी को चेक कर सकते हो। अगर आपके वाईफाई में भी अनलिमिटेड डेटा नहीं है, वाईफाई में कुछ आपका पर्टिकुलर लिमिटेड डेटा रहता है, तो आप इसको फोटोज़ वाले ऑप्शन को चूज़ कर दीजिए और डॉक्यूमेंट्स वाला चूज़ कर दीजिए और रोमिंग वाले में आप इसको सभी को हटा दीजिए। तो ये सेटिंग्स है जो कि आपको अपने व्हाट्सएप एप्लीकेशन में करनी है। अब देखिए दोस्तों सातवीं सेटिंग्स के लिए क्या करनी है, सेवन सेटिंग्स में आपको गूगल आपके फ़ोन की सेटिंग्स में आना है। फ़ोन की सेटिंग्स में दोस्त, दोस्तों नीचे यहाँ पे आपको आपके सिम कार्ड वाले ऑप्शन में आना है और यहाँ पे डेटा यूजेस वाले ऑप्शन में यहाँ पे आपको आना है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों सबसे पहले क्या करना है आपको, सातवीं सेटिंग्स क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है, सेवन और बहुत सातवीं और आठवीं सेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। इसके लिए क्या करना है आपको, डेटा सेटिंग डेटा यूजेस वाले ऑप्शन में आने के बाद ऊपर ही ऊपर आपको दिखा देगा मोबाइल डेटा यूजेस, तो इस पर आना है। और देखिए दोस्तों ये आपको बता देगा, ये देखिए सबसे ज़्यादा तीन सौ एमबी जो मैंने डेटा यूज़ किया है वो उसमें कौन कौन से एप्लीकेशन में मैंने यूज़ किया है। तो देखिए सबसे ज़्यादा मैंने चौहत्तर एम बी instagram में यूज़ हुआ है, एप्लीकेशन मार्केट में यूज़ हुआ है, फोटोज़ वाले में, गूगल में, पेटीएम एप्लीकेशन में, क्रोम में, facebook में, गूगल मैप में, मीशो में, तो ये सारे एप्लीकेशन सारे एप्लीकेशन में मैंने काफ़ी ज़्यादा जो है डेटा मेरा लग रहा है। करना क्या है यहाँ पे आपको सेटिंग क्या करनी है, देखिए सबसे पहले instagram वाला एप्लीकेशन आता है, नीचे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा बैकग्राउंड डेटा का, तो इसको आप ऑफ कर देना है। ये आपको ये सेटिंग सभी सभी एप्लीकेशन में कर देनी है। मोस्टली मोस्टली आपके फ़ोन में जितनी भी जितनी भी एप्लीकेशन है मैं आपको रिक्वायरमेंट करूँगा, केवल whatsapp और मैसेजिंग मैसेजिंग वाले एप्लीकेशन को छोड़ के जितने भी आपके फ़ोन में सोशल मीडिया चलाते हो आप या बैंकिंग एप्लीकेशन, सभी एप्लीकेशन में आप अपना बैकग्राउंड डेटा ऑफ कर दीजिए। इससे क्या होगा देखिए दोस्तों, इससे मेन मेन बेनिफिट क्या होता है कि यहाँ पे जब आप एप्लीकेशन को यूज़ करते हो तब तो वो एप्लीकेशन आपका डेटा लेता है, तब तो डेटा जो है आपका कंज्यूम करता है वो। लेकिन अगर आप उस टाइम जिस जब आप होम स्क्रीन पे हो, कोई दूसरी चीज़ें आप चला रहे हो और उस टाइम पे भी जो है जब आप वो एप्लीकेशन यूज़ नहीं कर रहे हो उस टाइम पे भी जो है आपका यहाँ पे बैकग्राउंड डेटा यहाँ पे लग, लगता रहेगा। तो यहाँ पे आप इसको हटा दीजिए सारे एप्लीकेशन जितने जिनका भी जो भी एप्लीकेशन है, जितना facebook है, instagram है, सभी का आप बैकग्राउंड डेटा यहाँ पे हटा दीजिए ताकि आपका डेटा काफ़ी ज़्यादा हद तक यहाँ पे सेव हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको ये सेटिंग करनी है। तो ये आपको आठ सेटिंग अपने फ़ोन में कर देनी है। अब बाकी की जो दो सेटिंग्स है वो दोस्तों वो instagram से रिलेटेड और facebook से रिलेटेड है। तो नाइन सेटिंग नौवीं सेटिंग्स के लिए क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना instagram application open करना है। instagram application open करेंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको अपने प्रोफाइल आइकन पे आना है। प्रोफाइल आइकन पे आने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको अपने थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पर थ्री डॉट्स पे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा settings and privacy का, तो इस पर आपको आना है। Settings and privacy वाले ऑप्शन में जब आप आएंगे तो यहाँ पे आपको नीचे नीचे आना है और यहाँ पे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एप्लीकेशन मीडिया, तो ये बोलेगा data usage and media quality. तो ये इस वाले ऑप्शन में यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा data usage and media quality, इस पर आपको आना है। तो यहाँ पे आपको ये अनचेक होगा, आपका डेफिनेटली अनचेक होगा, तो इसको आप ऑन कर दीजिए। तो जब आप इसको ऑन कर दोगे तो ये आपका डेटा सेवर यहाँ पे स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। ये बोलेगा when data saver is on turn on videos won't load in advance to help you less use less data. यानी कि instagram application में जब भी आप फीड देखते हो, रील्स देखते हो, तो ये अगर आपका अनचेक रहेगा तो यहाँ पे आपके वीडियो जो है ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली जो है एडवांस में लोड होते रहेंगे। तो इसको आप जो है अनचेक कर दोगे, चेक करके रखना है हमेशा आपको, तो कि आपका डेटा सेवर यहाँ पे हो जाए। उसके बाद आपका एक ऑप्शन मिलेगा हाई रिजोल्यूशन मीडिया, इस पर आपको आना है और इसको हाई रिजोल्यूशन मीडिया को आप वाईफाई ऑन ही कर सकते हैं अगर आपके घर में अनलिमिटेड वाईफाई की यहाँ पे फंक्शनलिटी है तो, या फिर अगर वाईफाई नहीं है अगर आपका तो यहाँ पे आप इसको नेवर ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। तो और यहाँ पे कभी भी आप इसको मोबाइल प्लस वाईफाई मत कीजिएगा, क्योंकि मोबाइल में जब आप करेंगे तो आपको एच डी क्वालिटी में फोटोज़, वीडियोस, डॉक्यूमेंट देखने को मिलेंगे, तो आप इसको नेवर सेट कर दीजिए। ठीक है, तो ये आपको ये सेटिंग्स यहाँ पे कर देनी है अपने instagram application में। ये है नौवीं सेटिंग्स। और देखिए दोस्तों यहाँ पे दसवीं सेटिंग्स आपके facebook एप्लीकेशन से रिलेटेड। अगर काफ़ी ज़्यादा जो facebook एप्लीकेशन चलाते हो, दिन भर facebook एप्लीकेशन यूज़ करते हो, तो क्या करना है आपको facebook एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे नीचे आना है, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो मिलेगा हेल्प एंड सपोर्ट का, एक ऑप्शन मिलेगा Settings and privacy. तो यहाँ पे सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे आपको आना है। सेटिंग्स वाले ऑप्शन में जब आप आएंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रेफरेंस का। प्रेफरेंस में आपको न्यूज़ फीड मिल जाता है, रिएक्शन प्रेफरेंस मिलता है, नोटिफिकेशन मिलता है, नेविगेशन बार मिलता है, लैंग्वेज मिलता है, मीडिया मिलता है। तो यहाँ पे आपको media, your time on Facebook, browser और डार्क मोड। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ पे मीडिया वाला एक ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे मीडिया वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है।
और मीडिया वाले ऑप्शन में क्या है आपका जो है हमेशा देखिए जो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे किया हुआ है, यहाँ पे आपका हमेशा जो है ऑप्टिमाइज यहाँ पे सेटअप रहेगा। यहाँ पे देखिए ये ये वाला सेटअप आपका रहेगा, तो ये आपको बिल्कुल नहीं करना। ध्यान रखिए कि आपको जो है डेटा सेवर वाला ऑप्शन यहाँ पे अनेबल करना है। ये डेटा सेवर क्या बोल रहा है, ये बोलेगा use up to forty percent less data by reducing video quality. देखिए दोस्तों फेसबुक एप्लीकेशन जब भी आप चलाते हैं, फेसबुक फीड देखते हो, तो सबसे ज़्यादा जो नाइन्टी एटी नाइन्टी परसेंट जो डेटा आपका कंज्यूम होता है वो वीडियोस क्वालिटी की वजह से लगता है। वीडियोस की वजह से जो जितने भी आप वीडियो देखते हो उसकी वजह से सबसे ज़्यादा यहाँ पे डेटा लग, लगता है। तो यहाँ पे इसको आप चेक कर दीजिए ताकि आपके वीडियोस क्वालिटी यहाँ पे वीडियोस जो है वीडियोस क्वालिटी थोड़ी लो हो जाएगी, लेकिन आपका डेटा जो है फोर्टी परसेंट तक यहाँ पे सेव हो जाएगा। ठीक है, एक ऑप्शन तो ये आपको करना है। इसके बाद ऑटो प्ले वाले वीडियोस में आपको कुछ ऑप्शन दिखाई देगा। पहला ऑप्शन दिखाई देगा on mobile data and wifi, on wifi और नेवर ऑटो प्ले वीडियोस। तो देखिए दोस्तों ये इसको आपको चेक कर देना है, नेवर ऑटो प्ले वीडियोस इस वाले ऑप्शन पे चेक कर देना है, ताकि इससे क्या होगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे जब जब भी आप वीडियोस फेसबुक पे वीडियोस देखते हैं, फीड देखते हैं, फेसबुक फीड देखते हैं और कोई भी वीडियोस वगैरह आते हैं तो ऑटो प्ले चलना स्टार्ट हो जाता है। तो इसको आप हटा दीजिए, ऑटो प्ले आपको नहीं करना, जिससे आपका डेटा काफ़ी ज़्यादा हद तक जो है यहाँ पे सेव हो जाएगा। आप इसको नेवर ऑटो प्ले वीडियोस इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे चेक कर दीजिए ताकि आपका ऑटोमेटिक डेटा यहाँ पे नहीं लगेगा, ऑटोमेटिक वीडियोस प्ले नहीं होंगे और आपका काफ़ी हद तक जो है डेटा यहाँ पे सेव हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये मैंने दस दस सेटिंग्स है जो, जो मैंने आपको बता दी। अगर दोस्तों यहाँ पे जो है मैंने हो सका हो सका जितनी भी सेटिंग्स आपको जो भी मेन मेन सेटिंग्स है वो बताने की कोशिश की है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और नीचे एक नाइस वीडियो करके कमेंट जरूर कीजिएगा। और अगर आप ये अगर ये अगर आप अपने दोस्तों को भी यहाँ पे शेयर करना चाहते हैं तो आप अपने दोस्तों को भी, फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को भी शेयर कीजिए ताकि वो भी अपना मोबाइल का डेटा काफ़ी हद तक यहाँ पे सेव कर पाएँ। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। कोई भी आपका क्वेश्चन है, सुझाव नीचे आपको कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल मिलता है आपसे अगली वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बोलते हैं हर मुझे भोलेनाथ।